हेलो नमस्ते, मैं हूं anushka chandak, आपकी kathak instructor, and welcome back to our tutorials. लेकिन लेसन की ओर बढ़ने से पहले एक बार फिर से याद दिला दूं कि हमारी Memberships अब ओपन हो चुकी है। जब भी आप किसी भी परफॉर्मिंग आर्ट के बारे में बात करते हैं तो आपका आपके टीचर के साथ, आपके गुरु के साथ, इंस्ट्रक्टर के साथ इंटरैक्शन होना, उनसे आपकी वन ऑन वन बातचीत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए अगर आप थोड़े से भी सीरियस या थोड़े से भी क्यूरियस है डांस को लेकर, तो मैं हाईली रेकमेंड करूँगी कि आप हमारी प्रो मेंबरशिप में रजिस्टर कर लें, जिसकी लिंक हमारी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, या फिर आप हमारे होम पेज पर जाकर ज्वाइन बटन भी दबा सकते हैं। लेजेंडरी kathak गुरु पंडित birju maharaj जी ने हमें कई सारी कॉम्पोजिशंस दी है और उसमें से एक है उनका मन भीतर नाम का म्यूज़िक एल्बम। वो सुनते हुए एक बहुत ही सुंदर और बिगिनर फ्रेंडली कॉम्पोजिशन पे मेरा ध्यान गया। वो है सात मात्रा यानी कि रूपक ताल में निबद्ध। वो कुछ ऐसी जाती है, एक बार ताल पर मैं Taal Kriya के साथ पढ़ंत कर कर आपको दिखाती हूँ।
ती ती ना धी ना धी ना ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे एक दो ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे एक दो ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे।
ये जो कॉम्पोजिशन है वो एक्चुअली एक चक्रधार तोड़ा है, यानी कि जब एक तोड़ा आ, तीन बार रिपीट किया जाता है, यानी कि एक तोड़े की तिहाई बनाई जाती है, तब उसको कहते हैं चक्रधार तोड़ा। इसके अंदर दम है दो मात्रा का। दम का मतलब जो पॉज है जो हम दो रिपीटिशंस के बीच में लेते हैं वो है दो बीट्स का, यानी कि दो मात्रा का, जिसकी वजह से हम एक दो इस तरह से रिसाइट कर रहे हैं। अब देखते हैं इस पर हम Choreography किस तरह से कर सकते हैं और उसे बिगनर फ्रेंडली वे में सीखेंगे भी। सबसे पहली फ्रेज है ताथुंग थुंग दिग दिग थुंगा। तो उसमें सबसे पहले तो आप उत्पत्ति में खड़े रहेंगे, हाथ सीख लीजिए, आपके हाथ जाते हैं ताथुंगा थुंगा, यानी कि पहले ताथुंगा में आपको एक सेमी सर्कल बनाते हुए अपनी कलाई को पूरी तरह से रोल करना है, as if you are scooping something. So this is ताथुंगा is the first beat. थूंगा में आपके हाथ पूरी तरह से ऊपर प्लेस्ड होते हैं, कुछ इस तरह से, यानी कि आपका जो राइट हाथ है वो आपके सिर के ऊपर है और जो लेफ्ट हाथ है वो हल्का सा नीचे है, कुछ ऐसे। और आपको इस तरह से एक सेमी सर्कल कंप्लीट करना है इन ताथुंग थुंगा। उसमें आपके पैर जाएंगे ताथुंग थुंगा। एक बार फिर से देखिए, आप आपके राइट पैर से डायगनली स्टेप करते हैं और साथ ही साथ आपका लेफ्ट पैर उठ जाता है every time you step, going ताथुंगा थुंगा। एक बात का खास ध्यान रखिए कि आपका जो लेफ्ट पैर है वो जब भी ऊपर उठता है तो उसे आपको स्ट्रेच करना है, ढीला नहीं छोड़ना। इससे आपकी जो पूरी मूवमेंट है उसमें ग्रेस आ जाएगा और वो और ज़्यादा पॉलिश्ड लगेगी। चलिए एक साथ करके देखते हैं। फाइव सिक्स सेवन एट ताथुंग थुंगा। अब इस पोजीशन में नेचुरली ये होता है कि आप आपके हाथों को जब फॉलो करते हैं तो you end up looking upward, जिसका मतलब ये भी है कि आपके टॉर्सो में एक बैकवर्ड बेंड आता है, कुछ ऐसा। आप जो भी कर सकते हैं इसकी गोलाई को हाईलाइट करने के लिए वो आपको आपके टॉर्सो के साथ करना पड़ेगा। इसके बाद आता है दिग दिग थुंगा, एक दो तीन। इस हिसाब से हमारे पैर जाएंगे एक दो तीन, यानी कि हम एक टर्न ले रहे हैं। चलिए एक बार मेरे साथ कर लीजिए। फाइव सिक्स सेवन एट दिग दिग थुंगा। जो लास्ट बीट है वो ऑब्वियसली ज़ोर से आनी चाहिए। वाई यू आस्क? क्योंकि वो जो कंप्लीशन है एक टर्न का, उसे हम एक कंक्लूजन देना चाहते हैं। अब इसके साथ आप हाथ अगेन उत्पत्ति में ले आएंगे और यहाँ से एक छोटा सर्कल बनाकर बैक टू उत्पत्ति में आप क्लोज कर लेंगे आपके हाथों को, कुछ ऐसे, दिग दिग थुंगा। अब इसमें आपको अगेन एक बात का ध्यान रखना है कि आपके जो हाथ है वो आपके कान और कंधे के बीच में से पास होकर फिर से स्टेशन होते हैं उत्पत्ति में। इसका मतलब ये है कि आपकी जो पाम्स है वो अपवर्ड फेस करते हैं, इसको आप कभी भी ढीला नहीं छोड़ सकते हैं।
जब आप ये टर्न ले रहे हैं तो सबसे ज़्यादा आपकी कलाई का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आपको वो जो सर्कल है वो बहुत बड़ा नहीं बनाना है। It has to be a small circle, इसीलिए आपकी कलाई का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है उसे ड्रॉ करने के लिए। और साथ ही साथ आप जितना वक्त सामने देख सके उतना आप देखेंगे तो आपकी जो स्पॉटिंग टेक्निक है, जिसके बारे में हमने कई बार बात की है वाइल यू टेक चक्कर्स, वो भी पूरी हो जाएगी। कुछ ऐसे दिग दिग थुंगा। जो हमारी सेकंड फ्रेज है वो है ताथुंगा थुंगा दिग दिग थई। So it is not dig dig thunga the second time, it is dig dig thai, full stop. तो ताथुंगा थुंगा जो हमने राइट में किया है एग्जैक्टली वही हमें रेप्लिकेट करना है on our left side. So that means we step with our left foot this time going ताथुंगा थुंगा। अब यहाँ से दिग दिग थई अलग है, इसमें हम चक्कर नहीं ले रहे हैं, वी आर डूइंग दिग दिग थई, यानी कि यहाँ से आपका राइट पैर पहले स्टेप करेगा पीछे की ओर, फिर आप आपके लेफ्ट पैर से क्रॉस करेंगे और तीसरा जो बीट है उसमें फिर से राइट पैर से आपको स्टेप करना है। सो इट गोज दिग दिग थई। इसमें आपका जो लेफ्ट हाथ है जो ऊपर है वो वही रहेगा और आपका जो राइट हाथ है वो उत्पत्ति से बाहर निकलेगा, एक सर्कल बनाएगा, मुड़ जाएगा, यानी कि आपको आपकी हथेली को फ्लिप करना है और एक मुद्रा में लेकर आना है। साथ ही साथ जो हाथ ऊपर है वो भी धीरे धीरे यहाँ से आएगा मुद्रा में, यानी कि इट लुक्स लाइक दिस, दिग दिग थई। इसमें आपकी गर्दन चलेगी दिग दिग और थई में आपको देखना है टुवर्ड्स योर लेफ्ट डायगोनल। एक बार दूसरी फ्रेज एक साथ करके देखते हैं। फाइव सिक्स सेवन एट, ताथुंग थुंगा दिग दिग थई। जो तीसरा पार्ट है इस कॉम्पोजिशन का या इस फ्रेज का वो है ता थई आ थई थई ता थई। उसमें हम करेंगे ता थई आ थई।
यानी कि आपका जो लेफ्ट पैर है वो बाहर निकल रहा है, लेकिन राइट हाथ साइडवेज आपको स्ट्रेच करना है, गोइंग ता। नेचुरली क्योंकि आप आपके हाथ के डायरेक्शन में देखते हैं, इसलिए आप देखेंगे towards your right side. This is ता। थई में आपका जो वेट है वो शिफ्ट हो जाता है ऑन योर लेफ्ट फुट और आपका जो राइट पैर है वो पीछे क्रॉस करता है कुछ इस तरह से, और वो खड़ा रहता है, ना कि फ्लैट। सो इट गोज ता, ट्रांजिशन टू थई, जिसमें अगेन आपका हाथ कर्व होकर आपके सिर के ऊपर प्लेस्ड है। जब ये होता है तब अगेन आप आपकी कलाई घुमाकर उसे ऊपर इस तरह से प्लेस करते हैं, गोइंग ता थई। थई में आपकी नज़र अगेन विथ योर हैंड्स जाती है टुवर्ड्स योर लेफ्ट, लेकिन ये आई लेवल से हल्का सा नीचे है। ता थई। सेम चीज़ आपको रिपीट करनी है with all the opposite directions, going आ थई। यहाँ से आता है थई ता थई। यहाँ पे हमने ख़त्म किया था। यहाँ से थई ता में आपको आपके लेफ्ट हाथ की जो कलाई है वो घुमाकर वापस नीचे लेकर आनी है और एक चक्कर लेनी है, गोइंग थई ता। थई में आपका जो राइट हाथ है वो कुछ इस तरह से शूट होगा और उसके साथ आप आपका जो राइट पैर है उससे एक स्ट्रॉन्ग चपत देंगे, गोइंग थई। All together it looks like this, going ta thai a thai thai ta thai. So this is your one phrase out of the three phrases. आपको यही तीन बार रिपीट करना है क्योंकि ये एक चक्रदार तोड़ा है जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया है, लेकिन हमने उसके साथ-साथ उसके अंदर की जो दम है या पॉज है, दो मात्रा जो छोड़ी हुई है उसके बारे में भी बात की है। सो इसके बाद वी हैव एक दो, उसमें आप करेंगे एक दो, यानी कि आपका जो राइट पैर है वो दो बार चलेगा खड़ा, गोइंग एक और दो, जिसमें आपका जो शूट किया हुआ राइट हाथ है वो मुड़ेगा और अब बाहर की तरफ फेस करेगा कुछ ऐसे। आपकी जो गर्दन है वो भी इसमें काम करती है क्योंकि आप बिल्कुल सीधा देख रहे हैं थई में, और एक दो में एक हल्का सा बेंड देना है आपको कुछ ऐसे। And then you repeat all of this again.
ती ती ना धी ना धी ना ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे एक दो ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे एक दो ता थुंग थुंग दिग दिग थुंग ता थुंग थुंग दिग दिग थे ता थे आ थे थे ता थे।
And that was class for today. अगर आपको ये सीखने में मज़ा आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और एक बार फिर से याद दिला दूँ कि अब हमारी Memberships ओपन हो चुकी है। So I am going to see you in the classes here on. तब तक के लिए कीप डांसिंग।